तो आज Episode9 है और आज हम यहाँ पे Libraries Python में देखने वाले हैं आखिर Libraries क्या होती हैं Python में। तो Episode9 है, इससे पहले मैं कहूँगा ये एपिसोड या फिर आगे वाले एपिसोड आपको समझ नहीं आएंगे जब तक आप पिछले सारे एपिसोड देख कर नहीं आए होगे। तो यदि उनको देख कर आए हो तो अच्छी बात, नहीं देखा है तो फिर देखिए। तो Python libraries in Python, Python library क्या होती है Python में, मतलब क्या होता है कि जैसे अदर लैंग्वेज होती हैं जावा या फिर अदर आप पढ़ते होगे तो उसमें क्या होता है आपको अपने तरफ से काम करना पड़ता है, यानी कि मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है। लेकिन Python में क्या होता है, यहाँ पे Libraries आपके पास पहले से ही बनाकर दे दी जाती हैं जिसका हम अपने यूज़ कर सकते हैं। उसका तरह तरह की लाइब्रेरी होती हैं, बहुत सारी लाइब्रेरी होती हैं, लेकिन हम मुख्यतः यहाँ पे चार तरह की लाइब्रेरी पढ़ेंगे, numpy, पांडाज और मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न। ठीक है, तो ये जो लाइब्रेरी है लंबी लंबी होती हैं, तो इनको एक वीडियो में पढ़ पाना लगभग लगभग नामुमकिन है। तो हम क्या करेंगे, numpy आज पढ़ लेंगे, फिर ऐसे ही चार दिन लगेंगे, ख़त्म हो जाएगी। तो लाइब्रेरी जो है, Python library is a collection of functions and methods that allow use to perform many actions without your code. तो Python में ये देखिए बता क्या रहा है कि लाइब्रेरी जो है कलेक्शन होता है फंक्शन एंड मेथड का, जो आपको बिना कोड लिखे परफॉर्म करवा दिया जाता है। तो चलिए सबसे पहले आज हम NumPy Library को समझते हैं। NumPy क्या होती है, दरअसल ये आपके सामने एक तरीके से वो बना होगा जैसे आपने कभी खेला होगा, तो इसमें ये मतलब एक तरीके से मैट्रिक्स है। ठीक है, मैट्रिक्स मतलब क्या होता है, जितने खाने मतलब इधर होंगे उतने उधर होंगे, यानी कि आप ऐसे मान लो कि थ्री डी में ही होती है। ठीक है, लाइब्रेरी मतलब थ्री डी में इसमें बॉक्स जो है अरेंज रहते हैं, यानी कि थ्री डी में कैसे आपको बताऊं, जैसे यक्स एंड वाई, जैसे मान लीजिए आपके आसपास आगे पीछे ऊपर नीचे इस तरह से आप मान सकते हो कि थ्री डी में होती है, यानी कि थ्री डायमेंशनल में ये लाइब्रेरी फैली होती है। यानी कि आप एक्स एंड वाई एच में भी बना सकते हो, एक्स और वाई एक्सेस पर, और यहाँ पे जेड एक्सेस भी अलाउ है। तो ये जो है लाइब्रेरी किस तरह से बनती है और किस तरह से हम इसमें डाटा को स्टोर करते हैं, सारा कुछ देखेंगे। तो चलिए NumPy Library को समझेंगे, साथ ही इसमें हम कुछ मेथड्स भी लगाएंगे कि मतलब इस पर थोड़े ऑपरेशन करेंगे कि किस तरह से लाइब्रेरी के साथ हम मैनिपुलेशन कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे कोडिंग खोलते हैं और यहाँ पे एक लाइब्रेरी बनाते हैं जिससे कुछ क्लियर हो कि आखिर ये क्या माजरा है। तो हमने क्या करेंगे, इंपोर्ट, इंपोर्ट लिखेंगे। ठीक है, इंपोर्ट करने के बाद हम यहाँ पे numpy लिखेंगे। देखिए आपको मैं पहले ही कह दे रहा हूँ, पिछले वाले एपिसोड में मैंने पढ़ाया कि मॉड्यूल को किस तरह से इंपोर्ट किया जाता है। तीन मेथड मैंने आपको बताई थी, जिसमें मैं एक मेथड का उपयोग करूंगा आज पूरे वीडियो में। ठीक है, तो तीन बताई थी पिछले वाले वीडियो में, तो देख लीजिए जा करके, उसी का मैं यूज कर रहा हूँ, इसलिए कह रहा था कि पहले वीडियो देख कर आइए। इंपोर्ट numpy एज एन पी, तो मैं numpy को क्या करूँगा, एलियास लगा करके उसको numpy को एन पी कर दूंगा। ठीक है, एन पी मानूंगा। तो इंपोर्ट numpy एज एन पी। चलिए यहाँ पे एक लिस्ट बना लेते हैं, तो एल वन नाम की एक लिस्ट बना लेते हैं, इसके अंतर्गत कुछ डाटा यहाँ पे रख देते हैं, टेन ट्वेंटी, तो, तो यहाँ पे टेन ट्वेंटी थर्टी ऐसे रख देते हैं, हलवा वाला, तो फोर्टी, ठीक है, रख दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, N P dot array, ये आपको लिखना पड़ेगा। अगर आपको एरे के अंतर्गत यानी कि एरे के अंतर्गत आपको लिखना है तो एन पी डॉट एरे और यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर L L one L one हमने क्यों लिखा, क्योंकि हम कॉल कर रहे हैं कि जो ये जो लिस्ट है मतलब जोड़ते रहो ना, मतलब एक इंटरलिंक होना चाहिए ऊपर नीचे, पता चला नीचे वाली रामायण दूसरी चल रही, ऊपर वाली महाभारत दूसरी चल रही, तो समझ ही नहीं आएगा कहानी कहाँ खत्म हुई कहाँ शुरू हुई, तो पूरा लिंक एकदम बनना चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या किया, import numpy as N P और एल वन नाम से एक लिस्ट बनाई। फिर हमने क्या लाइन लिखी, एन पी डॉट एरे, और कहाँ किस लिस्ट को हमें एरे में बनाना है, तो एल वन नाम की लिस्ट। चलिए रन कर देते हैं इसको। तो यहाँ पे देखिए जो एरे है हमारी टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी ये एक एरे के रूप में लिख गई, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। चलिए अच्छा, इसको हम एन वन एक वेरिएबल में स्टोर करवा देते हैं। वेरिएबल एन वन हम वेरिएबल जो बना रहे हैं, ठीक है, जो हम एन वन वेरिएबल बना रहे हैं, इसका मतलब ये होता है कि एन वन नाम का हमने एक डब्बा बना दिया और इससे के अंतर्गत हम इस वैल्यू को रख देंगे। एन वन यदि वेरिएबल को आपको सिंपल से इमेजिन करना है तो आप ऐसे समझ लो कि एन वन मतलब जो वेरिएबल होता है एक तरीके का डब्बा होता है, उसमें हम वैल्यू रखते हैं और जब पाते हैं तो हम निकाल लेते हैं, यानी कि एक टेम्प्रोरी मतलब डब्बा होता है, ऐसे देहाती में समझ लो, ठीक है। तो ऐसे ठीक है, एन वन बराबर एन पी डॉट एरे और यहाँ पे हम इसको डब्बा में स्टोर करवा देते हैं, यानी कि एन वन नाम का हमने एक वेरिएबल बनाया और उसमें हम N P dot array L one जो ये एरे है उसको हम स्टोर करवा देते हैं। क्यों स्टोर कर रहे हैं उसके पीछे भी एक कारण है, हम आपको दिखाएंगे कि टाइप हम चेक करेंगे दरअसल कि मतलब किस टाइप का डेटाबेस है। तो यहाँ पे एन वन, तो ये देखिए एंड एरे यानी कि वन डायमेंशनल या मल्टी डायमेंशनल इसमें डेटा आप स्टोर कर सकते हो। तो अभी हमने एक हलवा हलवा एग्जांपल लिए, अब हम थोड़े वैसे मतलब एग्जांपल यहाँ पे लेते हैं, यानी कि हम एक नहीं अब दो दो डाटा मतलब यहाँ पे रखेंगे अंदर। तो इसके लिए हम यहाँ पे ये सब हटा देते हैं और फिर वही लिख लेते हैं import import numpy as N P, ठीक है। और इस बार जो हम लिस्ट बनाएंगे उसमें डाटा जो होगा वो दो रखेंगे डाटा, यानी कि one comma two comma three या फोर या फाइव, मतलब लिख, लिख लो जितने लिख पाओ। तो एक और लिस्ट हम बना लेते हैं, मतलब ये देखेंगे कि इसमें दो मतलब चूँकि मल्टी डायमेंशनल काम करती है, ठीक है ना, तो इसमें कोई ये नहीं होता कि आप एक ही डाटा रख पाओगे, चार नहीं रख पाओगे, जितना इसमें आप डाल पाओ डाल लो, ठीक है। तो टू कामा वन, तो यहाँ पे एल एल नाम से हमने एक लिस्ट बनाई, लिस्ट के अंतर्गत हमने दो जो है एल नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया, उसमें हमने दो लिस्ट अंदर स्टोर की और इस बार हमने दो लिए एग्जाम्पल, ठीक है, पिछली बार हमने एक ही लिया था। तो वही हम काम पिक करेंगे एन पी डॉट एरे और अब की बार वेरिएबल चूँकि एल था तो एल को हम इंटरलिंक करवाएंगे और रन कर देंगे। देखो एरे हमारा प्रिंट हो गया। और इस तरह से आप कर सकते हो। ठीक चीज़ वही वही चीज़ आप यहाँ पे इसका भी टाइप वाइप सब यहाँ पे अपने हिसाब से चेक करना। ये आपका एक तरीके से होमवर्क यहाँ पे हो गया। अब यहाँ पे हम देखेंगे कि इसमें मान लीजिए मुझे कुछ प्रिंट कराना है, मान लीजिए जीरो जीरो मुझे यहाँ पे सारे कुछ प्रिंट कराने हैं। तो यहाँ पे हम एक हम अब देखिए जो ये हमने एक एरे बना लिया है। अब तुम अब आप लोग मतलब एरे जो है वो ऐसे भी बना सकते हो, जैसे यहाँ पे जो है अब हम ऐसे एरे बनाएंगे कि एन टू बराबर एन टू बराबर एन पी डॉट एरे। तो हम बार बार नहीं लिखेंगे import numpy as N P, क्योंकि ये जो है बार बार लिखेंगे तो टाइम बर्बाद होगा, ठीक है। एक बार ऊपर लिख गया तो अब इसे लिखा देने देते हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, एक बार बस लिख देते हैं, फिर हम अपने जितने भी ऑपरेशन है वो सारे चलाएंगे। एक बार हम लिख देते हैं बस, import numpy as N P, ठीक है, इसको ऐसे कर देते हैं। अब हम एक वेरिएबल बनाते हैं जिसके अंतर्गत कुछ डाटा रखेंगे। तो एक हम वेरिएबल बना लिए एन पी डॉट जीरोज। ये इसका काम क्या होता है मैं आपको अभी बता देता हूँ। तो जीरोज मैंने यहाँ पे लिखा और यहाँ पे टेन कामा टेन किया। तो इसमें देखिए होगा क्या, ये देखिए हमने एन थ्री नाम का एक वेरिएबल बनाया जिसमें मैंने एन पी डॉट जीरोज किया और अंदर जो है टेन कामा टेन कर दिया। इसमें होगा दरअसल ये आप खुद ही देख लीजिए तो आपको समझ आ जाएगा। तो इसमें देखो होता क्या है कि आ, मतलब ऐसे आप मान सकते हो कि यहाँ पे जो ये दस देखो रो बनी गई, दस कॉलम बन गए, ठीक है। यानी कि आपने क्या स्टोर कर, देखिए इसमें जो है मतलब जीरो से एक इसने लाइब्रेरी बना दी, मतलब एक तरीके से आप देख सकते हो एरे जो है यहाँ पे देख सकते हो इसने जीरो से बना दी, दस जिसमें रो है, यानी कि जो जो वर्टिकल नहीं जो हॉरिजॉन्टल होती है उसको हम रो कहते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन, और जो वर्टिकल लाइन होती है उसको हम कहते हैं कॉलम। तो यहाँ पे जो है इसने जो है एन थ्री नाम का हमने एक वेरिएबल बनाया जिसमें मैंने एन पी डॉट जीरोज किया। ये जो डॉट जीरोज है इसको आपको ध्यान रखना है, इसी से जो है आप किसी भी जीरो जीरो करके इसने कितने भी एरे बना सकते हो। तो ये एक फंक्शन होता है, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। अच्छा इसमें एक चीज़ और अगर जोड़ना चाहो, मान लो अगर हमें ये फंक जो ये एरे हैं अगर हमें दो चाहिए हो, दस बाई दस में दो एरे चाहिए हो, तो इसमें कामा लगा करके दो कर दो, तो ये जो है तो दो तुम्हारे लिए तैयार कर देगा, ठीक है, इस तरह से। तो इसका भी आप देख सकते हो, ठीक है, अपना करके देखिएगा। तो हटाओ इसका, अच्छा ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट चीज़। अब हम देखेंगे कि मतलब इसमें फुल कैसे किया जाता है, मतलब जैसे आप देख ही लो, तो एन फोर नाम से अब हम एक वेरिएबल बना लेते हैं, ठीक है, एन पी डॉट फुल, और आपको क्या करना है कि यहाँ पे फोर कामा फोर और यहाँ पे अब इसमें मतलब ये होगा कि आपकी जो रो कॉलम है वो चार बाई चार की बनेगी और उसमें जो आपको दे मतलब चार बाई चार चार की रो कॉलम तो बनेंगे तो मतलब एक मैट्रिक्स तो बन जाएगी, फोर बाई फोर की एरे तो बन जाएगी, लेकिन उस एरे में मान लीजिए हमें जीरो नहीं चाहिए, हमें कुछ और चाहिए, तो उसका भी जुगाड़ है यहाँ पे। तो उसके लिए आपको यहाँ पे तो ऐसे आपको लिख देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी चाहिए हो, देखो अगर मुझे दस चाहिए तो दस लिख लो, पाँच चाहिए, मतलब आपको जैसे जीरो होता है, आप आपने कहा कि मुझे जीरो नहीं चाहिए तो आप कुछ भी कर सकते हो, उसकी डिज़ाइन भी आप अपने तरफ से तैयार कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने देखिए डिज़ाइन जो इस मतलब इसकी जो रो है वो चार, देखो रो इंटू कॉलम की मैं साइज इसकी दिखाई जाती है, मैं मॉड्यूल वाले में पढ़ा चुका हूँ पहले वाले एपिसोड, पिछले वाले एपिसोड में इसके, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि आपको पता होगा। एन फोर, देखिए अब हम क्या करेंगे, तो ये देख लो क्या हुआ कि जो देखो चार बाई चार की एक रो और कॉलम से हमने चार बाई चार का एक मैट्रिक्स या एरे हमने बना दिया, ठीक है। और इसमें जो द, दस क्यों आया, क्योंकि हमने दस इधर रखा था। अब इसमें मान लीजिए हमें दस नहीं चाहिए, हमें पाँच चाहिए, हर जगह पाँच ही पाँच हो तो लो पाँच पाँच कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना कर सकते हो। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि मान लीजिए मुझे यहाँ पे कोई एक रेंज है, उस रेंज में चाहिए हो, तो ये रेंज का यदि आपको याद हो तो हमने आपको फॉर लूप जब हम पढ़ा रहे थे तब उसमें फॉर लूप में मैंने आपको रेंज बताया था। तो आज जो है हम लाइब्रेरी के तरीके से देखेंगे कि कैसे रेंज का यूज किया जाता है इसमें। तो उसके लिए फंक्शन थोड़ा यहाँ पे कुछ थोड़ी जो चेंज हमें यहाँ पे करने पड़ेंगे। तो ये फुल वाला आपने देख लिया, हटाओ अच्छा इसको, अरेंज। देखिए अरे रेंज तो नाम है, लेकिन यहाँ पे नाम जो आप लिखोगे, फंक्शन जो बनाओगे वो अरेंज करना पड़ेगा, ठीक है, तभी ये रन करेगा, वरना रन नहीं करेगा। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, मान लीजिए जितना भी आपको रन करवाना है, मान लीजिए आपको यहाँ पे आ, दो से फिफ्टी तक जाना है, दो से फिफ्टी तक जाना है, ठीक है, दो से दो से दो से दो से फिफ्टी तक आपको जाना है। तो आपको इतना तो मालूम ही होगा कि रेंज जब हम फंक्शन चलाते हैं तो यहाँ पे सिंटैक्स में लोचा है, तो हाँ समझ गए क्या गड़बड़ है। तो यहाँ पे देखो जो इसने है टू से फिफ्टी तक आपकी जो रेंज में आती थी, यानी कि दो से इसने स्टार्ट किया। और देखिए आपको पता होगा हमेशा ही, ये मैंने पहले भी पढ़ा चुका हूँ कि पचास कभी नहीं आएगा, ठीक है। दो से स्टार्टिंग तो होगी काउंटिंग, मतलब दो से एरे लिखना तो स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन पचास कभी भी नहीं आएगा, यानी कि लास्ट वैल्यू रेंज में नहीं आती है, ठीक है। और आप अब अगर अगर आप कहो कि हमें मान लीजिए दो से दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ऐसे हमें मुझे पचास तक नहीं चाहिए, यानी कि मतलब जो भी रेंज में हमें नहीं चाहिए, हमें कुछ मतलब अपने तरीके से डिज़ाइन करना है, यानी कि अपने तरीके से वैल्यू को मान लो दो छोड़ छोड़ करके हमें डिज़ाइन, मतलब दो छोड़ छोड़ कर हमें वैल्यू चाहिए या तीन छोड़ छोड़ कर वैल्यू चाहिए, वो हम कैसे कर सकते हैं, तो इसका भी एक जुगाड़ है, तो ये भी देख लो लगे यहाँ तो। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये देखो एक ब्रैकेट हम इधर लगा देंगे। अच्छा देखो जितने ब्रैकेट खोलो उतने बंद करना भी याद रखना, वरना एरर आएगा।
तो हमें मान लीजिए दो दो छोड़ छोड़ कर चाहिए, ठीक है, तो देख लो। तो यहाँ पे जो है हमारी दो दो छोड़ छोड़ कर, यानी कि इवन इवन नंबर दो चार छः आठ दस बारह चौदह पंद्रह नहीं सोलह अठारह, ऐसे मतलब हमारी प्रिंट हो गई, ठीक है। तो ये आप जितनी भी छोड़ छोड़ कर, मैंने तो दो किया है, आप अपना तरीका करके देखना, ठीक है, तो कर लीजिएगा। नेक्स्ट की बात कर लेते हैं कि मान लीजिए हमें इसमें से कोई रैंडम नंबर कोई चाहिए हो। हालांकि रैंडम तो हमने आपको पिछले वाले में मॉड्यूल वाले में ये बताया था, लेकिन आज हम फिर रैंडम लाइब्रेरी से देखेंगे। तो इसके लिए वही है, उसमें थोड़ी बस चेंज है, जो मॉड्यूल में था वही इसमें है। तो इसके लिए क्या होता है, फंक्शन रैंडम डॉट रैंडिंट, ठीक है, स्पेलिंग को खास ध्यान रखिएगा। अब मान लीजिए मुझे कोई जो दो पैरामीटर हम उसको देंगे कि हंड्रेड से दो सौ के बीच में हमें कोई रैंडम नंबर दो, मतलब कोई भी रैंडम, मतलब मतलब ऐसे मतलब कुछ भी दे दो, ठीक है। और ये आप कहोगे इसका यूज कहाँ पे होता है, इसका दरअसल ये रैंडम जो फंक्शन होता है इसका यूज होता है, जैसे आप देखते होगे कोई भी आप बाइनेंस एक्सचेंज पर जाते होगे या फिर कोई भी क्रिप्टो करेंसी या फिर कहीं पे भी आप ऑफर ऑफर देखते होगे कि ये इतने यूजर को इतना रुपया मिलेगा, ये मिलेगा, वो मिलेगा। तो ये सब रैंडम फंक्शन कैसे, कंपनी थोड़ा डिजाइन करती है कि तुम्हें हम देंगे तुम्हें नहीं देंगे। तो ये सब कुछ रैंडम काम होता है और इसके लिए सब इसी तरह के ऑपरेटर्स का यूज किया जाता है। वो जो पीछे उसका ढांचा बना होता है उसके पीछे यही कोडिंग चलती रहती है। खैर चलिए, ये बताना मेरा काम था ताकि आपको समझ आए कि आखिर इसका काम क्या होता है। तो ये हमने जो है इसमें आ चुकी है एरर, एनपी बराबर रैंडम डॉट, समझ गए गड़बड़ यहाँ पे यहाँ पे हुई है। तो N P dot random dot randint, तो यहाँ पे देखिए काम बन गया, ठीक है। तो गलतियाँ हो ही जाती हैं, तो N P dot random dot randint आपको करना है, फाइनली आ जाएगा, यहाँ बराबर नहीं लगेगा चिन्ह, ठीक है। देखो एक एक चिन्ह से गड़बड़ हो जाता है पूरा मामला, तो ये चीज़ याद रखिएगा। तो इसने देखिए एक वैल्यू, एक हमें वैल्यू दे दी हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में एक सौ तीन। अब देखिए दोबारा हम इस पर वैल्यू कहेंगे तो देख लीजिए दोबारा इसने वैल्यू बदल दी, ठीक है। इस तरह से आप कोई दो पैरामीटर के बीच में वैल्यू निकलवा सकते हो रैंडम। अब मान लीजिए आपने एक गेम बनाया जिसमें मान लीजिए आप आप कोई गेम बना रहे हो, ठीक है, उसमें आपने कहा कि एक हज़ार लोग विनर बनेंगे, ठीक है। चलिए मैं आपके सामने प्रैक्टिकल करता हूँ कि एक हज़ार लोग हैं, नहीं मान लीजिए सौ लोग हैं, ठीक है, और उसमें से आपको दस विनर निकालने हैं, रैंडम निकालने हैं, बेईमानी होनी नहीं चाहिए, तो आप अपने हाथों से करोगे तो बेईमानी मानी जाएगी। तो आप क्या कर सकते हो, इसका यूज़ कर ले सकते हो। जैसे मान लीजिए हमने क्या कहा कि वन से हंड्रेड लोग हैं और हमें विनर कितने चाहिए, दस विनर चाहिए, तो उनका लकी नंबर क्या होगा, मतलब एक नंबर भी सबको डिसाइड कर दो कि तुम्हारा वन, तुम्हारा टू, थ्री, फोर, इस तरह से हंड्रेड नंबर सबको दे दो कि लॉटरी नंबर तुम्हारा वन है, ऐसे सबको हंड्रेड तक पहुंचा दो। और फिर ये यहाँ पे जब ऑपरेशन आप चलाओगे तो यहाँ पे देखिए काम बन जाएगा आपका। फिर क्या होगा कि आप यहाँ पे दस मिनट निकाल सकते हो। वन से हंड्रेड तक मैंने पैरामीटर पास किया, उसके बाद मैंने इससे कहा कि दस मिनट निकाल दो, तो मैंने कामा लगा के दस और लिख दिया। जितने भी विनर आपको निकालने हो वो आपके ऊपर है। लो तो इसने जो है लकी नंबर हमारे निकाल दिए दस कि four forty four eighty eight forty eight twenty five fifty five forty five seventy six one eighty eight. तो ये हमारे दस लकी नंबर निकाल दिए। तो इसमें देखिए जो लोग मतलब किस तरह से मतलब विनर बन जाते हैं या कोई तरीका होता है, तो बहुत ही एक्सपर्ट लोग होते हैं जो अक्सर तर Python पे काम करते रहते हैं, उन्हें पता चल जाता है कौन से नंबर उसके पीछे काम करते हैं, तो उसी तरह के रैंडम जो लॉटरी नंबर होते हैं वो खरीदते हैं। तो ये खैर एक्सपर्टीज का काम है, ये एक दिन में आपके पास नहीं आएगी, ठीक है, इसके लिए समय लगता है। तो यहाँ पे ठीक है, हमने ये काम देख लिया। अच्छा, अब हम यहाँ पे देखेंगे शेप देखना, शेप यानी कि हिंदी में बोले तो आकृति। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो इंपोर्ट numpy as numpy हो गया, np बराबर, हाँ अब चलिए यहाँ पे हम एक एरे बना लेते हैं। तो np डॉट एरे, ठीक है, np डॉट एरे हमने किया और यहाँ पे हम दो एरे बना लेते हैं, तो one two three four five, ठीक है, और यहाँ पे हम क्या करते हैं five four three two one. तो हमने यहाँ पे एक एन पी डॉट एरे से करके के हमने दो मतलब लिस्ट एरे के लिए तैयार कर ली। अब हम क्या करेंगे, इसकी जो है शेप जांचने की कोशिश करेंगे कि इसका शेप या फिर ऐसे कह लो कि इसकी आकृति यहाँ पे क्या है। तो हम इसको एक वेरिएबल में स्टोर करवा देते हैं ताकि बाद में कुछ लोचा लफड़ा ना रह जाए। तो एन सिक्स में हमने एक एन सिक्स नाम से हमने एक वेरिएबल बनाया जिसमें हमने एन पी डॉट रन करवा देते हैं पहले। एलिमेंट मस्ट बी ट्रिपल, तो यहाँ पे शायद एक और लगाना पड़ेगा और यहाँ पे भी हमने लगा दिया।
तो ये देखो जो आपको सिंटैक्स लिखना है उसमें गड़बड़ नहीं होनी चाहिए, वरना आपको फंस देगा, ठीक है। तो ये गड़बड़ हो जाती है। तो यहाँ पे एन सिक्स, अब देखिए वेरिएबल हम पास करेंगे और फाइनली हमारी जो है यहाँ पे एरे लिख कर के आ गई, ठीक है। और ये हमारा अगर इसकी हमें शेप जांचनी हो, यानी कि किस तरह का हमारा शेप है इसका, तो ये भी आप इस यहाँ से जांच कर सकते हो। तो शेप कैसे जांचनी है आपको, तो आपको सिंपल सा एक परफॉर्म कर देना है N P dot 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 shape. किसकी शेप जांचनी है, एन सिक्स वेरिएबल की, तो बता देगा ये आपको टू कामा फाइव टाइप का एक वेरिएबल है। अच्छा, इसकी अगर शेप हमें चेंज करनी हो तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हो। तो बस वही लगाओ जुगाड़, एन सिक्स डॉट शेप, ठीक है, N six dot shape equal to equal to N six dot shape equal to, अब इसकी आप शेप देखो, मैं टू कामा फाइव की मतलब रो कॉलम में है, टू रो है, दो रो है, पांच कॉलम है, तो इसको हम उल्टा कर देते हैं, पाँच कामा दो कर देते हैं, तो देखिए बदल जाएगा। ये चला नहीं, हाँ तो देखो बदल दिया, ठीक है। तो इस तरह से आप मैनिपुलेशन भी कर सकते हो। तो ये इस तरह से परफॉर्म करता है, ठीक है। तो अब चलिए नेक्स्ट चीज़ देखते हैं। तो नेक्स्ट चीज़ है हमारी यहाँ पे Joining NumPy Arrays, यानी कि एरेज को जो है वो किस तरह से ज्वाइन किया जाता है। तो चलिए वो भी देख लेते हैं। एक हम बनाते हैं एन वन नाम से एक एरे और एक एन टू नाम से। तो एक हम एन वन नाम से एरे बनाते हैं, एन वन बराबर एन पी डॉट एरे, और यहाँ पे डेटा इसके अंतर्गत कुछ रख देते हैं। तो ज़्यादा यहाँ पे भयंकर नहीं बनाएंगे, सिंपल सा बना देंगे, काम है समझाना। एन टू बराबर N P dot array, N P dot array, array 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 और थर्टी फोर्टी फिफ्टी। तो यहाँ पे हमने दो एरे बना करके तैयार कर लिए, ठीक है। अब इसको हम रन करवा देते हैं। अब हम इसमें करेंगे क्या, हम दरअसल इसका करेंगे इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन करने के बाद इसको हम घटाएंगे, एक एरे से दूसरे एरे को किस तरह से घटाया जाता है वो भी हम देखेंगे, इंटरसेक्शन भी कराएंगे। तो इंटरसेक्शन, तो चलिए इंटरसेक्शन आपको दिखा देते हैं। एनपी, हम देखिए इंटरसेक्शन कैसे कराएंगे, ध्यान से देखिएगा। इंटरसेक्शन हम नहीं लिखेंगे, intersect one D, intersect one D, ठीक है, इंटरसेक्ट वन डी और एक स्मॉल ब्रैकेट और जो आपके पास जो आपने वेरिएबल बनाए उन्हीं को रख दो, एन टू रन कर दो। अच्छा, इंटरसेक्शन में हुआ क्या? इंटरसेक्शन में ये हुआ कि एन वन और एन टू में जो कॉमन थे वो निकल के बाहर फेंक दिए गए, ये होता है इंटरसेक्शन में। अच्छा, दूसरा हम देख लेते हैं घटाना कैसे है। आप कहोगे कि एरे से एरे कैसे घट सकता है? घट सकता है। देखो एन पी डॉट एरे घटाने का मतलब ये होता है कि जैसे ऐसे मान लो कि ऐसे मान लो कि अगर मान लो पाँच एल एक दो तीन, ठीक ना, पहला है तो यहाँ पे चलिए आपके सामने ही मैं घटाता हूँ, एक ऐसा एग्जांपल लेता हूँ। तो चलिए एन पी डॉट एरे और यहाँ पे वन डी, एन पी नहीं यार, एन पी डॉट हम घटाने वाले हैं, तो set diff, set diff one D, shift dot diff one D और N one comma N two comma N two. तो ये हम यहाँ पे एरे जो है इसने घटा दिए, यानी कि इसने क्या किया है, एन वन से एन टू को घटा दिया है, ठीक है। टेन ट्वेंटी और थर्टी। देखो इसमें घटाने का मतलब ये होता है कि जैसे देखो हमने क्या कहा, एन वन से एन टू घटा दो, तो उसने क्या किया, एन वन देखा और एन टू देखा, तो जो एन टू में और एन वन में कॉमन थे वो इन, इन्होंने घटा दिए, ठीक है। यही तरीका होता है। यदि आप इसको विस्तार से समझना चाहते हो तो वही अपना लगाओ, चार से तीन घटाओ तो एक बचता है। कैसे एक बचता है? अगर इसको आप डीप मतलब डीप में जा कर के देखिए, चीज़ें तो पढ़ लेते हो कि घटाना कैसे, घटाया कैसे जाता है, जोड़ा कैसे जाता है, लेकिन उसको हम कभी विचार नहीं करते कि कैसे घटा। अगर इस पर आप विचार करोगे तो इसका भी जवाब मिल जाएगा। इसका भी जवाब ऐसे है कि आप ऐसे समझो कि मतलब टेन ट्वेंटी थर्टी थे, ठीक है, और फिर हमें थर्टी फोर्टी फिफ्टी घटाने थे। घटाने का मतलब ये होता है कि जो हम दोनों में कॉमन था, हमने क्या किया, अपने तीर से तुम्हारी जितनी मतलब तुम्हारी जितनी वैल्यू थी हमने अपने से उतनी वैल्यू घटा दी, यानी कि तुम साइड हो गए, अब हम हम बचे, तुम नहीं बचे। खैर छोड़ो हटाओ, तो अपने देखना, ठीक है, हटाओ। आ, तो अपना विचार करना। अब यहाँ पे कोई फिलोसफी की क्लास नहीं चल रही है। तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं एडिशन, यानी कि हम जोड़ जोड़ते कैसे हैं। तो एन वन नाम से हम एक बना लेते हैं वेरिएबल, और यहाँ पे हम जोड़ घटाना गुणा भाग ये करने वाले हैं। तो कैसे किया जाता है देखिएगा, नहीं मतलब एडिशन नहीं, मतलब हम एक तरीके से देखिए हम क्या कर रहे हैं, N P dot array, N P dot array और टेन ट्वेंटी, तो हमें टेन ट्वेंटी थर्टी वैल्यू ठीक लगती है, हम बराबर वही ले लेते हैं, ठीक है।
N two N P dot array और क्या थर्टी फोर्टी फिफ्टी, ठीक है। तो एन टू बराबर हमने एन वन नाम से हमने एक बना लिया एरे, एन टू नाम से एक वेरिएबल बना, एरे, एरे बना लिया, मतलब एन वन और जो एन टू है वो हमारे वेरिएबल हैं। अब हम क्या करेंगे, इनमें हम जोड़ करेंगे, ठीक है। तो जोड़ करेंगे तो देखिए कैसे जोड़ किया जाता है। तो एन पी डॉट सम, ठीक है, एन पी डॉट सम और N one comma N two, ठीक है। तो N, N P dot sum किया हमने, देखिए एक सौ अस्सी इसने निकाल दिया, यानी कि एन वन और एन टू जो हमारे वेरिएबल में जो एरे थे उनको सबको जोड़ करके एक सौ अस्सी बता दिया। तो सही में एक सौ अस्सी तो है, वो कितने हैं। अब हम एक और देख लेते हैं, एन वन डॉट नहीं एन पी डॉट सम, मतलब हम देखो सारे तरीके हैं, बताना मेरा काम है, ठीक है। तो अब हम एक और देखेंगे, अब हम इसको देखेंगे N one comma N two और इसकी हम एक्सिस कर देंगे, जो यानी कि अक्ष है, जो हमारे एक्सिस है उसको हम कर देंगे यहाँ पे जीरो। देखो क्या होता है। तो इसमें देखिए क्या हुआ है कि जो टेन थर्टी थे, यानी कि रो रो को जोड़ दिया गया है, ten thirty forty, twenty plus forty is equal to sixty, thirty plus four fifty is equal to eighty, ठीक है, समझ गए होंगे, करके देखिएगा खुद से होएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं। अब इसमें हम एक और देखेंगे। अब मान लीजिए एक्सिस अगर हम यहाँ पे वन कर दें तो फिर यहाँ पे कौन सा बौकाल आ जाएगा। तो इसके लिए देखिए यहाँ पे साठ एक सौ बीस कर दिया, यानी कि देखा जाए तो आ, एक हमने एन वन जो एन वन नाम से वेरिएबल बनाया था, एन वन के अंतर्गत जो हमने एरे बनाया था उसको जोड़ दिया पूरा, एन टू को जोड़ दिया, वही आ गया साठ एक सौ बीस, ठीक है। तो ये यहाँ पे हमने एडिशन कैसे किया जाता है दो एरे का और किस तरीके से किया जाता है ये हमने देखा। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि कैसे जोड़ घटाना गुणा भाग किया जाता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम मिटा देते हैं और इसको हम प्रिंट करा देते हैं एन वन। तो ये बवाल हम पहले तो हटा देते हैं क्योंकि आपको लगेगा मतलब वो ऐसा वैसा कि खैर एन वन। अब मान लीजिए मुझे पूरी एन वन जो एरे है उसमें मुझे पाँच जोड़ना है, तो कैसे जोड़ेंगे, एन वन प्लस फाइव कर दो, पाँच पाँच जोड़ गए पूरी एरे में, ठीक है। इसी तरह से आप एन वन में मान लीजिए हमें दो घटाने हैं, दो घटाना है, तो आप क्या कीजिए एन वन माइनस दो कर दीजिए। एन वन में पाँच का गुणा करना है या फिर भाग करना है, जो भी करना हो आप चिन्ह लगा लगा करके कर सकते हो, ठीक है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पे कर सकते हो। देखिए हमने गुणा कर दिया, अब यहाँ पे, अब यहाँ पे हम भाग भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने भाग भी कर दिया। तो ये जोड़ घटाना गुणा भाग सिंपल सा होता है, करके देखिएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे ए, जो है थोड़ा और यहाँ पे देख लेते हैं, थोड़ा ऑपरेशन और करके देख लेते हैं कैसे किया जाता है।
तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे जो है मीन निकालेंगे, मीन, ठीक है। मीन, मीन क्या होता है? मीन अगर इसे आप समझो कि पदों का योग बटे पदों की संख्या, यानी कि सीधे इंग्लिश में मतलब अगर समझाऊं तो मैं आपको ऐसे समझ सकते हो कि जो ये एरे है, एरे टेन ट्वेंटी थर्टी, इसमें कितने वो वैल्यू है? तीन है। टेन ट्वेंटी थर्टी को जोड़ो कितना आता है? सिक्सटी आता है। सिक्सटी को ऊपर रखो, ठीक है। और कितने इसमें टोटल है वैल्यूज? तीन वैल्यूज हैं। तो सिक्सटी अपन अगर थ्री कर दो तो इज इक्वल टू कितना आएगा? ट्वेंटी आएगा। इसी को हम हिंदी में कहते, इंग्लिश में कहते हैं मीन और हिंदी में कहते हैं माध्यिका। खैर चलिए मैं बताता हूँ आपको। तो एन पी डॉट ये क्या होगा, तो हाँ एन पी डॉट मीन, ठीक है, एन पी डॉट मीन और लगा देते हैं एन वन वेरिएबल में, ठीक है। डब्बा का नाम देने में मज़ा तो यही है जब यहाँ पे ऑपरेशन चलते हैं इस पर, ठीक है ना। डब्बा इसीलिए बनाया जाता है कि जब पाओ तब इसको कुछ करो इसके साथ। तो ये हमने एक मीन निकाला। अब हम क्या निकालेंगे इसका, आ, तो ये मीन निकाल लिया और यहाँ पे अब इसका एस टी डी निकालते हैं, ठीक है, एस टी डी। तो एस टी डी भी निकाल देते हैं, N P dot S T D. सबसे पहले इसका मीडियन निकाल लेते हैं। मीडियन क्या होता है, ठीक है, मीडियन भी देख लेते हैं, छूटना नहीं चाहिए कुछ। तो मीडियन ट्वेंटी निकल आया। मीडियन का मतलब ये होता है कि टेन ट्वेंटी थर्टी में बीच की वैल्यू जो हो वो निकाल दो, बस ऐसे समझ लो। अब इसका हम एस टी डी निकाल देते हैं। एस टी डी, ये एस टी डी वो वाला नहीं है, स्टैंडर्ड टाइम डिवीजन, समझ रहे हो ना, हाँ तो वो नहीं है, ये एस टी डी है एट पॉइंट वन सिक्स निकाल दिया है। आप इसको ऐसे मान सकते हो कि मतलब इन जो तीनों जो वैल्यू थी इनके बीचों बीच की, मतलब इनको अगर तीन हिसाब से देखा जाए तो यही निकलता है, ठीक है। और ऐसे मान सकते हो एस टी डी। ज़्यादा करने के लिए आप गूगल पे सर्च कर सकते हो, ठीक है। तो ये एस टी डी और ये सब हमने निकाला। अब हम फाइनली यहाँ पे देखेंगे कि कैसे एक एरे को हम लोड करते हैं और यही चीज़ हम देखेंगे कि कैसे एक एरे को सेव और लोड करते हैं। तो एक हम एरे बना लेते हैं एन पी डॉट एरे, जो हम पचहत्तर घंटों से बना रहे हैं। तो अगेन हम बना लेते हैं one two three four five, five ही रखो। तो एन पी डॉट एरे हमने एक बना लिया। इसको हम एक वेरिएबल के अंतर्गत स्टोर करवा देते हैं। तो एन वन से एक हमने एक वेरिएबल बना लिया, फाइनली एन वन नाम दे देते हैं और इसको रन करवा देते हैं। तो हमारा जो एरे है वो एकदम प्रिंट हो गया है झकास। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि अब इसको हम सेव करेंगे। तो चलिए सेव करते हैं। हम क्या करेंगे इसको सेव करने के लिए एन पी डॉट सेव, N P dot save, ठीक है, इतना तो लिखना ही पड़ेगा। फिर इसका नाम दे दीजिए, तो मैं इसका नाम दे देता हूँ एस के, ठीक है ना, एस के नाम दिया स्ट्रिंग के अंतर्गत। और ये किस वेरिएबल को आप स्टोर करवाना चाह रहे हो, सेव करवाना चाह रहे हो, वो बताइए। तो एन वन वेरिएबल, ठीक है, चलिए रन कर देते हैं। तो हमारा जो है सेविंग का प्रोसेस ये चल रहा है। तो हमने एक बार सेव किया, अब इसको हम लोड कर देते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक हम ठीक है ना, ये हमने सेव किया। अब हम क्या करेंगे, एक हम दूसरा वेरिएबल बनाएंगे एन टू नाम से, जिसको हम क्या करेंगे, इसमें हम लोड करवा देते हैं। तो एन पी डॉट लोड, ठीक है ना, एन पी डॉट लोड, और इसका जो है नाम S K dot N P Y कर देते हैं, ठीक है ना, S K dot N P Y. और यहाँ पे हम एन टू में एन टू को प्रिंट करवा देते हैं, एन टू। तो ये जो है हमारा एरे को जो है, यानी कि कुल मिलाकर के इसने पहले देखिए हमने जो अब हिंदी में आपको समझा देता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि वो ज़रा समझाना ज़रूरी है। हमने एक एन वन नाम से एक वेरिएबल बनाया जिसमें हमने एक एरे बनाया जिसमें one two three four five था, ठीक है। उसको हमने सेव किया एस के नाम की फाइल में। फिर उसको हमने क्या किया कि वही जो एरे था उसको हम दूसरे एक हमने जो हमने सेव किया था एस के नाम से, उसको हमने क्या किया, एक दूसरे वेरिएबल बना करके उसमें लोड करवा दिया एरे को, ठीक है ना, इस तरीके से, और उसको हमने सेव भी कर दिया। तो ये जो तरीका होता है, हमने देखा कि NumPy library हमने पूरी ख़त्म कर दी और सारी कुछ मैंने आपको बताया। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें यदि आपको कंटेंट पसंद आता हो, ठीक है। जल्दी आएगा नेक्स्ट वीडियो।